एक सवाल आया है हमारे ही चैनल के एक दर्शक रिलैक्सेशन म्यूजिक इनके तरफ से। वो पूछते हैं कि सर, क्या एक central government employee central administrative tribunal में केस दायर किए बगैर डायरेक्टली high court में writ petition फाइल कर सकता है? शायद आप में से भी कोई सेंट्रल गवर्नमेंट या state government employees होंगे तो आपके लिए यह प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, इसीलिए आज मैं इस Video में इसी पर बात करने वाला हूं। तो बने रहिए इस Video पर और समझते हैं इस सवाल का जवाब क्या है। सवाल सिर्फ इतना है कि एक central government employee directly high court जा सकता है क्या कैट में जाए बगैर या कोई state administrative tribunal में जाए बगैर, मतलब अगर वो state government का employee है तो। देखिए, इस प्रश्न में उन्होंने किस बारे में जाना है high court में डायरेक्टली, यह स्पष्ट नहीं किया है। यह स्पष्ट नहीं करने की वजह से हमें ज़रूरी हो गया है कि कुछ बातें कानून की हम समझ लेंगे और जहां तक हो सके मैं आपके लिए सभी कानून की बातें बहुत ही सिंप्लीफाई करने की कोशिश करूंगा। क्विकली आते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स एक्ट में, जिनके अंदर central administrative tribunal और state administrative tribunals का निर्माण होता है। मतलब कि कैट और सैट, हमारे महाराष्ट्र में उसे कहते हैं मैट, यानी कि महाराष्ट्र administrative tribunal. तो एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स एक्ट का सेक्शन 14, section 14 deals with the jurisdiction, powers and authority of Central Administrative Tribunal and deals with the jurisdiction, powers and authority of the State Administrative Tribunal.
Section 15.
ऐसे दो अलग सेक्शंस हैं, एक कैट के बारे में और एक मैट के बारे में है। अब मैं ये सब बात क्यों बता रहा हूं, क्योंकि इन्हीं सेक्शंस में हमें यह समझ में आएगा कि इन दोनों ट्रिब्यूनल्स की jurisdiction यानी अधिकार क्षेत्र, पावर्स यानी शक्तियां और अथॉरिटी यानी कि ताकत किस जोन में आती है, किस बारे में ये ट्रिब्यूनल्स कॉग्निजेंस ले सकते हैं केस का। तो ये समझकर आपको ये समझना भी आसान होगा कि आपकी केस में क्या इन्वॉल्व है, इस पर निर्भर करेगा कि क्या आपकी केस कैट या सैट में जाएगी। अब मैं उसको कैट और सैट ही कहूँगा कन्वीनियंस के लिए।
तो सेक्शन 14 और सेक्शन 15 दोनों जब हम पढ़ते हैं, अब ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड किए बगैर मैं आपको यहाँ पर क्विकली बताता हूँ। दोनों जब हम पढ़ते हैं तो हमें ध्यान में आता है कि दोनों सेक्शंस में पहली बात यह है कि कैट या सैट को आ, वो टाइप के केसेस करने का अधिकार क्षेत्र और शक्ति है। पहली बात तो recruitment and matters concerning recruitment, फिर या वो सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विसेज के बारे में होगा या स्टेट गवर्नमेंट सर्विसेज के बारे में होगा। सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विसेज तीन टाइप की सर्विसेज वहाँ पर कंटेम्पलेट की हुई है। क्विकली मैं आपको बता देता हूँ, वो है कि ऑल इंडिया सर्विस और to any civil service of the union और a civil post under the union और to a post connected with defence और in defence services being a post filled by a civilian. मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की जब बात आती है तो ये सर्विसेज जो अभी मैंने बताया उनकी रिक्रूटमेंट या मैटर्स कंसर्निंग रिक्रूटमेंट, इनके बारे में अगर केस होगी तो central central administrative tribunal को उसका कॉग्निजेंस लेने का अधिकार है। उसी तरह इन्हीं बात बारे में state administrative tribunals को भी स्टेट से रिलेटेड सर्विसेज के रिक्रूटमेंट या मैटर्स कंसर्निंग रिक्रूटमेंट इनके बारे में ये शब्द ध्यान रखिए। रिक्रूटमेंट यानी कि भर्ती प्रक्रिया या भर्ती प्रक्रिया से संबंधित सभी बातें, इनके बारे में अगर कोई केस उभरता है तो अधिकार इनका बनता है। अब केवल यहाँ बात नहीं रुकती, एक और एरिया है जहाँ इन दोनों ट्रिब्यूनल्स को अधिकार है, वो है यानी कि service matters, इनके बारे में। service matters मैं कोट अनकोट कर रहा हूँ। अब ये service matters किस बारे में? Service matters, service matters concerning ये सर्विसेज जो मेंबर्स है ये सर्विसेज के, यानी कि कोई व्यक्ति अगर ऑल इंडिया सर्विस का मेंबर होगा या कोई व्यक्ति एक कोई यूनियन ऑफ इंडिया के सिविल सर्विस में अपॉइंट हुआ होगा या यूनियन के अंडर कोई सिविल पोस्ट पर अपॉइंट होगा या कोई सिविलियन जो डिफेंस सर्विसेज को अपॉइंट हुआ होगा, इस टाइप की व्यक्तियों के service matters और उनके सर्विसेज के बारे में सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव और ट्रेटिव ट्रिब्यूनल और state administrative tribunal, मतलब state administrative tribunal की जब भी बात करता हूं तो समझ लीजिए स्टेट के अंडर की सर्विसेज के लेकर वहां का मेंबर, वहां का अपॉइंटी और वहां का वो एम्प्लॉय, उनके बारे में।
तो ये दो क्षेत्र, पहला भर्ती या भर्ती प्रक्रिया से संबंधित और दूसरा सर्विस मैटर्स, इनसे संबंधित अगर बातें हैं, अगर तकरार है, अगर केस है, तो ही central administrative tribunal या state administrative tribunal को अधिकार क्षेत्र प्राप्त होता है। अब यहाँ तक समझने के बाद हमें थोड़ा सा यह समझना जरूरी है कि सर्विस मैटर्स क्या होते हैं। क्विकली मैं समझा देता हूं आपको। अब आगे बढ़ने से पहले यह भी स्पष्ट कर दूं कि मैंने सेक्शन 14 और 15 आपके लिए पढ़कर सभी समझाते नहीं रहा, क्योंकि आपको वो कॉम्प्लिकेटेड लगेगा। उसमें कुछ बातें और भी है जो समझा नहीं, जो समझाई जा सकती थी, मगर मैंने समझाया नहीं ताकि आपको कॉम्प्लिकेटेड ना लगे। आपके लिए अभी इतना समझना काफ़ी है जो मैंने समझाया। अब आगे बढ़ते हैं। जब हम सर्विस मैटर्स क्या होते हैं यह ढूँढने लगते हैं तो हमें दिखता है कि सर्विस मैटर्स यह शब्दों की व्याख्या एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स एक्ट के सेक्शन 3 सबसेक्शन क्यू इसमें की हुई है। और वो क्या कहते हैं कि service matter की जब भी हम बात करते हैं तो हमेशा किसी व्यक्ति के संबंध में बात होती है, इसलिए शब्द क्या है, service matters in relation to a person. किसी व्यक्ति के संबंध में service matters means all matters relating to the conditions of service, यानी कि उसकी सर्विस के जो शर्तें हैं, conditions of his service in connection with affairs of the union और ऑफ एनी स्टेट और any local other authority within the territory of India वगैरह वगैरह। एज रिस्पेक्ट्स रेम्यूनरेशन यानी कि पगार, including allowances, pension and other retirement benefits, या, अ, और साथ में tenure including confirmation, seniority, promotion, reversion, premature retirement and superannuation. फिर लीव ऑफ एनी काइंड। देखिए, अब मैं इनके अर्थ आपको हिंदी में नहीं समझा रहा हूं, आप समझते हैं, अगर आप वो क्षेत्र के हैं तो ये शब्दों के अर्थों से आप पहले से ही अच्छी तरह से वाकिफ होंगे, यह मैं समझता हूं। फिर डिसिप्लिनरी मैटर्स, यानी कि जहां पर पनिशमेंट दी जाती हो, दी जाती है, जैसे कि, uh, issuance of charge sheet and then holding of inquiry, disciplinary inquiry and then inquiry report and imposition of punishment, तो ये डिसिप्लिनरी मैटर्स हो गए। एंड और लास्ट में बोला है एनी अदर मैटर व्हाटसोएवर। अब ये शब्द बड़े वाइड है, तो इन शब्दों को हमें इसके पहले जो टर्मिनोलॉजी आई उन्हीं के प्रकाश में समझना होगा। एनी अदर मैटर व्हाटसोएवर मतलब फैमिली मैटर नहीं आएगा उसमें, सर्विस से रिलेटेड ही ऊपर दिए गए हुए जो एग्जाम्पल्स थे जो अभी अब थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया, उस टाइप का ही अगर कोई ऐसा मैटर उभरता है जिसके बारे में यहां लिखा नहीं है तो वो भी service matter कहलाया जाएगा। तो अभी तक जो कुछ हमने समझ लिया उस पर से हमें यह बात समझ में आ गई होगी कि Central administrative tribunal और state administrative tribunal को कानून ने कुछ अधिकार क्षेत्र और शक्तियां देकर वो निर्धारित कर दिया है, उसके बाहर वो नहीं जा सकते। वो अधिकार क्षेत्र वहां है जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको डिटेल में समझाया। उसके दायरे में अगर कोई मैटर है, मतलब कि भर्ती या भर्ती प्रक्रिया से संबंधित कोई चीज या service matter, जो अभी मैंने पूरी लिस्ट पढ़वाया उसके अंदर के जो बातें आती है, इन दायरों में से कोई केस उभरती है तो ही central administrative tribunal और state administrative tribunal को केस एंटरटेन करने का अधिकार होगा, शक्ति होगी। अब महत्वपूर्ण बात, दो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स के बारे में मैं अब यहां आपको बता दूं। वो दो महत्वपूर्ण जजमेंट है। एक जजमेंट है एल चंद्र कुमार का, बड़ा फेमस जजमेंट है, 97 का यह जजमेंट है। और दूसरा जजमेंट है केंद्रीय विद्यालय संगठन, जो कि 2004 का है, सुप्रीम कोर्ट ने ही दिया हुआ। इन दोनों जजमेंट्स में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था, बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही थी, वो ये कि service मैटर्स को लेकर जब भी कोई केस पैदा होती है, मतलब कि service मैटर्स को लेकर, मतलब कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स एक्ट में जो वर्णित है कैट और सैट के अधिकार क्षेत्र में आने वाले केसेस के बारे में जो बात की गई है, उनसे रिलेटेड service matter, जैसे कि उसमें recruitment, conditions of recruitment and all जो दो चीजें हैं, उसमें recruitment and matters relating to recruitment and service matters, ये सब चीजें, इनसे रिलेटेड अगर कोई केस उभरता है तो administrative tribunals established under Administrative Tribunals Act, यानी कि या तो कैट या SAT, shall be the courts of first instance, यानी सबसे पहले जो कोर्ट को वो कॉग्निजेंस लेने का अधिकार रहेगा इस टाइप के मैटर्स का, वो कोर्ट रहेगा administrative tribunal, कोई अन्य कोर्ट नहीं। तो इसमें ये बात आ गई, कोई अन्य कोर्ट नहीं मतलब इसमें high court भी और सुप्रीम कोर्ट भी शामिल है, कोई अन्य कोर्ट नहीं इसमें। So the administrative tribunal shall be the court of first instance. And आगे बहुत महत्वपूर्ण बात सुप्रीम कोर्ट ने कही, if high court directly entertains a service matter like this, which falls within the domain of administrative tribunal, then the High Court will be committing an error. High Court गलती करेगा अगर वो service matter डायरेक्टली खुद एंटरटेन करेंगे तो। ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने इन दो जजमेंट्स में लिख रखा है, जो कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट यानी कि बाइंडिंग लॉ होता है। तो ये कानून है, ये कानून का प्रावधान जैसा ही है।
इसलिए दोस्तों, कोई भी service matter के बारे में जब भी कोई केस उभरती है, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स एक्ट में दिए हुए वो सर्विस मैटर्स या recruitment and matters concerning recruitment के बारे में, तो डायरेक्टली high court में आप नहीं जा सकते। अगर आप जाओगे तो जैसे कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा, high court गलती करेगा और इस तरह से गलती करके एंटरटेन किया हुआ matter high court without jurisdiction entertain करेगा और इसीलिए शायद कल चलकर सुप्रीम कोर्ट high court ने पास किए हुए आदेश को खारिज कर सकते हैं अगर वो मैटर सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा तो। तो इसीलिए दोस्तों, आप केवल सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या state गवर्नमेंट एम्प्लॉय ही है, इस बात पर यह निर्भर नहीं रहेगा कि क्या आपका केस कैट में जाएगा पहले या सैट में जाएगा या डायरेक्टली high court में जाएगा। ये इस बात पर निर्भर रहेगा कि आपका केस क्या कैट या सैट के jurisdiction के अंदर, कानून में जो अभी निर्धारित किया हुआ दायरा है उसके अंदर आता है या नहीं। हाँ, मैं समझता हूँ कि ज़्यादातर मैटर जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स के यानी सेंट्रल या state गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के सर्विस मैटर्स उभरते हैं वो कहीं ना कहीं इन दायरों में फिट होते ही है, मगर यह चेक करने की बात होती है। कई बार हो सकता है कि कोई सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय किसी स्टेट गवर्नमेंट के गवर्नमेंट ने निकाली हुई पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहा है और वहाँ वो रिक्रूटमेंट में सिलेक्ट नहीं हुआ है और उसको वो अपॉइंटमेंट अगर चाहिए तो केवल वो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय है इसलिए कैट में जा नहीं सकेगा, वो उसको state administrative tribunal में ही जाना होगा अगर उस राज्य में वह state administrative tribunal उपलब्ध है तो, जिस राज्य के अंडर वो पोस्ट है। या उल्टा भी ले लीजिए, अगर कोई state government employee central government ने निकाली हुई पोस्ट पर अप्लाई करता है और उसे वहां अपॉइंटमेंट चाहिए और उसमें से केस उभरा, तो केवल वो स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय ही है इस बात के वजह से ही state administrative tribunal को jurisdiction प्राप्त नहीं होगा। उसका jurisdiction, उसके केस का jurisdiction होगा central administrative tribunal में, क्योंकि वो अपॉइंटमेंट चाह रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट के सर्विसेज में। So it's a matter concerning recruitment to a post in connection with the affairs of the union और any civil post in connection with the, with the union. तो इसीलिए कहाँ एग्जैक्टली उसका, उसकी तकरार है, किस बारे में तकरार है, यह बारीकी से देखने के बाद यह समझना पड़ेगा कि क्या उसका केस, अ, central administrative tribunal में जाएगा या state administrative tribunal में जाएगा या इन दोनों में ना जाकर डायरेक्टली high court में जाएगा।
हो सकता है कि उसका जो मैटर है वो ये अभी service matter का जो डेफिनेशन हमने देखा उसमें कहीं भी, इवन वो वाइडर क्लॉज है उसमें भी फिट नहीं हो रहा है, तो नेचुरली उसे या तो high court में जाना पड़ेगा, या अगर high court को उसके केस में jurisdiction नहीं है तो उसे फैमिली कोर्ट जाना पड़ेगा अगर वो फैमिली मैटर है तो, या अगर वो कोई, अम, उसका, अ, सिविल मैटर है तो वो सिविल कोर्ट में जाना पड़ेगा। तो इस तरह से ये निर्भर करेगा कि उसका तकरार क्या है, उस पर कौन से कोर्ट में वो जाएगा, यह निर्भर होगा। तो ये प्रश्न के बहाने मैं ये बातें आपको स्पष्ट करना चाह रहा हूं कि आप ये समझ लें कि service matter क्या होता है, अ, central administrative tribunal की jurisdiction, पावर एंड अथॉरिटी क्या है और state administrative tribunal की jurisdiction, पावर एंड अथॉरिटी क्या है। इसलिए ये समझना महत्वपूर्ण है रिलैक्सेशन म्यूजिक जी के सवाल का सही जवाब देने के लिए कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय का एग्जैक्टली क्या मैटर था। वो जाने बगैर वो सवाल का जवाब पूरे तरीके से देना, सही तरीके से देना पॉसिबल नहीं है। फिर भी इस वीडियो में जो कुछ गाइडलाइंस मैंने दी है उन गाइडलाइंस के भरोसे रिलैक्सेशन म्यूजिक आप आपके सवाल का जवाब ज़रूर ढूंढ पाएंगे। तो इस बहाने ये, अ, वीडियो सभी के लिए मैंने बना लिया है और, अ, I hope that this will be quite useful for, uh, those who are in central government or state government services. And thank you very much for watching the video.